वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा क्योंकि बात करेंगे कुछ har har gange के जरूरी मुद्दे पर। उससे पहले बता दें कि दोस्तों kaisan piyawa ke charitar ba जो कि गाना wave music से रिलीज हुआ है, मात्र दो घंटे में ट्रेंडिंग सेक्शन में एंट्री ले चुका है। गाने का रिस्पॉन्स भी काफ़ी बढ़िया जा रहा है। गाने की जहां तक बात है, वीडियो तो काफ़ी डेंजर तरीके से शूट किया गया है। लाइटिंग से लेकर dance, video quality, dress up सब कुछ परफेक्ट है। लेकिन जो गाने का धुन है वही पुराने वाले गाने के धुन पर ही है, जो कि मुझे थोड़ा सा अजीब लगा।
आई हो दादा kaisan piyawa ke charitar।
क्योंकि देखिए 2.0 का मतलब वही पुराना धुन नहीं होता है, पर पता नहीं क्यों Bhojpuri में 2.0 का मतलब वही होता है, चाहे आप किसी भी गाने के दूसरे वर्जन को उठा के देख लीजिए। बट ठीक है, कोई बात नहीं, पब्लिक अगर प्यार दे रही है, पब्लिक को पसंद आ रहा है तो सब चलता है। दोस्तों अब एक सवाल है wave music के ओनर से और Pawan Singh के टीम से मेरा कि क्या सोचकर यार आप लोगों ने आज ही गाना छोड़ दिया? क्या har har gange का केवल हवा बनाकर छोड़ देना था? जब ऐसा ही करना था तो फिर आप लोगों ने इतने दिनों से वेट क्यों कराया? पब्लिक के बीच में ये रायता क्यों फैलाया कि नहीं har har gange ये है, har har gange वो है? मतलब कुछ नहीं, टीजर भी कल ही आउट करना था, गाना भी आज ही छोड़ना था। तो जब नाक कटवाने का इतना ही शौक था तो अच्छे से पहले ही कटवा लेते, इतने हवा हवाबाजी करने की ज़रूरत ही क्या थी? आप एक मोदी जी के गाने के लिए पूरी की पूरी टीम लाइव आ सकती है, लेकिन क्या आप लोग अपनी इस इतनी बड़ी मूवी के लिए एक लाइव तक नहीं आ सकते Pawan Singh? क्या wave music के गाने को कल रिलीज नहीं किया जा सकता था? कई सारे सवाल हैं दोस्तों जो कि मन में खटक रहे हैं, पर पता नहीं क्यों Pawan Singh और उनकी टीम को कोई फर्क नहीं पड़ता। चाहे कितने भी इज्जत डूब जाए, नाक कट जाए, चाहे कोई कितना भी उंगली उठा दे, हंसते, कोई दिक्कत नहीं है। अगर सच में ऐसा ही आप लोगों का कंडीशन है तो फिर सिनेमा के मामले में खेसारी लाल को पीछे कर पाना मुश्किल ही नहीं, नामुमकिन है। ये सच है और सच कड़वा होता है। पता है मुझे कि हर किसी को ये बात बुरा लगेगा, क्योंकि जब 24 घंटे में 1 मिलियन व्यू आपके ट्रेलर को नहीं मिला, 1 लाख लाइक्स नहीं मिला, तो फिर क्या कहेंगे आप? तो दोस्तों कहना यही था। आप लोगों की क्या इस पर राय है कमेंट जरूर कीजिएगा और मेरे वीडियो को लाइक शेयर कर दें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।